हलो एव्रिवन कैसे हैं आप सभी मैं हूँ आपका अपना निजीत सालाकार अमित्राश शर्मा और आप देख रहे हैं यूदरील आज की वीडियो में हम ICICI potential life insurance company limited के guaranteed income for tomorrow plan की बात करेंगे इस plan को हम gift plan के नाम से भी जानते हैं जी अगर आप सर्च करेंगे तो आपको एक और नाम दिखाई देगा इस plan का वो है gift ये plan non participating है, non linked है और life insurance plan है यानि की guaranteed return के साथ में आपको life cover मिलता है इस plan के चार अलग-अलग variant है यानि की चार अलग-अलग option है जिसमें से आप एक option चुन सकते हैं और previous partner मैंने आपको चारोही option के नाम बताये हुए हैं जैसे की lump sum option, income option, early income option और जो fourth one है जिसका नाम है single pay income option चारोही option एक दूसरे से अलग-अलग तरीके से benefit आपको देते हैं lump sum option, income option और early income option की detail के लिए आपको वीडियो देखनी पड़ेंगी और ये वीडियो आपको life insurance playlist में मिल जाएंगी और playlist का link आपको मिलेगा वीडियो के description में तो आज की वीडियो में हम बात करेंगा option number 4 की जो है single pay income option आईए जानते हैं इस option की detail अगर आप single pay income option लेते हैं तो जो policy term है वो आपको 10 साल का मिलता है और इसके साथ में जो minimum entry age limit है वो है 18 में से आप policy term को घटा देंगे ते यानि की 8 साल की maximum entry age limit आपको मिलती है 60 साल की यानि की अधिक्तम 60 साल तक की IU value व्यक्ति इस plan को ले पाएंगे I mean इस option को ले पाएंगे इस plan के maturity age का जो limit रखा गया वो 18 साल से लेके 70 साल तक का और बात आती है यहाँ पे minimum premium का limit तो वो एक लाख रुपे का है कम से कम एक लाख रुपे का minimum premium आपको पे करना होगा plus taxes life cover की बात करें तो दो option है यापे अगर आपकी उमर up to 55 साल तक की है तो आपकी single premium का 10 गुना तक आपको life cover मिल सकता है इससे जादा आपकी उमर होगी तो आपके single premium का सवागुना तक ही आपको life cover मिल सकता है अब जो guaranteed income benefit है ये कब से मिलना शुरू होता है ये आपको policy के दूसरे साल से मिलना शुरू होता है और अंत तक मिलता है यानि कि 9 साल आपको इसमें guaranteed income benefit मिलता है जो death benefit का amount है वो summer short on death होता है यानि कि जो cover amount आपको उपर बताया गया है इसके अनुसर वही अब जान लेते हैं कि benefit किस तरीके से मिलेंगे browser का ही हमने example यहाँ पे carry forward कर लिया मिस अंजली जी है जिनकी उमर 35 साल के एक लाख रुपे उन्होंने pay करा तो 10 लाख रुपे के यहाँ पे उनका life cover हो गया और policy के दूसरे साल से उनको 13,000 रुपे अगले 9 साल तक और income period के दुरान अगर देत हो जाएगी तो इनके नौमनी को इतना ही पैसा लगातार मिलता रहेगा जोकि टूटल हो जाएगा एक लाख 25,847 रुपे क्योंकि 13,983 रुपे उसका 9 में आप गुणा कर देंगे क्योंकि 9 साली मिलना है बात आती है surrender की तो single pay option है तो policy के पहले साल से याप policy को surrender कर सकते हैं और जो surrender value की calculation होगी वो होगी guaranteed surrender value factor का गुणा कर दिया जाएगा आपके base premium में और उसमें से घटा दिया जाएगा जो भी आपको income benefit मिल चुका होगा वो माल लेते हैं कि मिश अंजली जी policy के 6 साल complete होने पे policy को surrender यहाँ पे करती है तो एक लाख रुपे का 90% यहाँ पे निकाला जाएगा और उसमें से 6 साल में जो income benefit amount इनको मिल चुका है जो की है 83,998 रुपे का यह घटा दिया जाएगा तो 6,102 रुपे का amount यहाँ पे surrender value के रूप में बचेगा और हमें पता है कि single premium plan में अगर हम policy के 14 साल के बाद policy को surrender करते हैं तो paid value का 90% तक ही मिलता है अब हमें यह नहीं बताया गया इस plan के अंदर जो policy document है उसमें कि कितने प्रतीशत की दर से हमें guaranteed benefit यह मिलता है policy document का page number one section number two यह third point आप देखेंगे वो आपकी screen के उपर है आप इस साफ लिखा है कि guaranteed income benefit जो होगा यह आप guaranteed income installment भी कह सकते हैं वो policy जब आप लेंगे तब आपको पता चलेगा कि आपके single premium का कितने प्रतीशत आपको मिलेगा बाकी surrender value का factor हमने already और जो basic information है right वो सब कुछ हम previous part में share कर चुके हैं तो आप previous videos जरूर देख लीजगा इस option की basic information यही थी आपने वीडियो अंतक देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद एक चीज़ कुद भी समझें दूसरों को भी समझाए कि insurance एक protection है और protection कभी अदूरी नहीं लेते प्लान की सारी PDF आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी link description में है